मंगलबार को जमशेदपुर के कदमा थाना अंतरगत ECC फ्लैट में उस वक्त अफरा तफरी मच गई जब एक बंद पड़े मकान से बदवू फैल ने और मकान से गंदा दुरगंध यूक्त तरल पदार्थ निकलते लोगों ने देखा आसपास के लोग किसी अनहोनी की आशंका जान इसकी सूचना टाटा स्टील और पुलिस को दी नहीं सूचना मिलते ही कदमा थानी के पुलिस मौके पर पहुँची और घर का दरवाजा खोल कर देखा तो पता चला कि मकान के अंदर के शौचाले का पानी ओवर फ्लो होकर बह है और कुछ कबूतर मरे हुए हैं यह दुरगंद उसी से आ रहा था तब जाकर पोलिस ने राहत की सास ली पोलिस ने टाटल स्टील से ततकाल शौचाले को साफ कराने और क्वाटर को कबजे में लेने का निर्देश दिया तब जाकर लोगों ने राहत की सास ली ब्योरो र और वो काफी बदबू दे रहा है तो आसपास के लोगों ने यह पुलिस को खवत किया था और ताटा स्टील को भी यह दो आपकी अंदर से बदबू आ रही है तो सभाविक रूप से यह शंका जो ही कि किया कि हो सकता है कि अंदर कोई पुराने डेक वाडी हो इसके कारे ल और यह फ्लैट जो एक ही खाली पड़ा हुआ है तो जो बात्रूम का जो पानी है और जो लैट्रीन का जो पानी था ओवर फ्लो यह सब प्रतीत होता है कि काफी दिनों से कर रहा है और यह पूरे फ्लैट के कमरों में यह भर गया था प्रस कुछ कबूतर बगर जो है कि वह पर हम्रित पड़े थे तो वही पानी ओवर फ्लो होके सिही से निख्या रहा था और को लैट्रीन के पानी था और कबूतर ही भी हमारे हुए थे तो इन दोनों का जो है बदभू भी यह आजवा स्वास फैला हुआ तो इससा प्रतीत हुआ कि हो सकता है कि कोई डेट बड़ झाल प्रतीत हुआ आग। झाल